हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम Lucky Khandelwal है। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि हम एक सीरीज़ चला रहे हैं जिसमें हम SSC CHSL के जो भी बेस्ट क्वेश्चंस होंगे उनको हम ऑप्शन की मदद से सॉल्व कर रहे हैं, जो हैं आपके QUANTITATIVE APTITUDE के। तो अभी तक हम ट्वेल्थ अक्टूबर में SHIFT-1, 2 एंड 3 के पूरे क्वेश्चंस कर चुके हैं। इस वीडियो में हम थर्टीन अक्टूबर में SHIFT-1 के क्वेश्चंस करेंगे जो आपके ऑप्शन की मदद से ईजिली सॉल्व हो सकते हैं। तो जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो कुछ इस तरीके का है, जिसमें अगर आप देखें the distance between two railway station is one one seven six kilometre. To cover this distance an express train takes five hour less than a passenger train, while the average speed of the passenger train is 70 kilometer less than the express train. The time taken by the passenger train to cover the travel, uh, to complete the travel is। ठीक है, अब इसमें आपसे क्या पूछा गया है कि पैसेंजर ट्रेन इस डिस्टेंस को कवर करने में कितना समय लेगी। ठीक है, अब हमें इसमें क्या दिया गया है, एक्सप्रेस ट्रेन लेती है पाँच घंटे ज़्यादा। ठीक है, तो जो पैसेंजर ट्रेन होगी आपकी, अब अगर हम ऑप्शन से जाते हैं, पैसेंजर ट्रेन अगर अठारह घंटे लेगी तो एक्सप्रेस ट्रेन आपके बारह घंटे लेगी, अगर ये सत्रह घंटे लेगी तो ये ग्यारह घंटे लेगी, ओ सॉरी सत्रह घंटे लेगी, सत्रह माइनस पाँच बारह, अठारह माइनस पाँच तेरह, तेईस माइनस पाँच है आपके पास अठारह, और ये हुआ आपके पास, अ, बारह माइनस पाँच हुआ आपके पास सात। ठीक है, अब हम इसमें क्या करते हैं, अगर आप इसको कन्वेंशनल तरीके से सॉल्व करेंगे तो ये क्वेश्चन आपका तीन से चार मिनट का समय ले सकता है, क्योंकि पहले आप क्या करेंगे, वन वन सेवन सिक्स एक स्पीड आप, आप मानेंगे x minus one one seven six एक स्पीड आप मानेंगे एक्स माइनस सेवेंटी, फिर इसको सॉल्व करेंगे, फिर एक इक्वेशन आप क्या बनाएंगे, one one seven six upon x minus one one seven six upon x minus five. इस तरीके से आपको ये चार इक्वेशन सॉल्व करनी रहेगी। या तो इसको आप एक्स मान सकते हैं तो इसको आप वाई मान सकते हैं। ये आपकी स्पीड की इक्वेशन हो गई ये वाली, और ये आपकी हो गई टाइम की इक्वेशन। तो इन दोनों को सॉल्व करने में आपका तीन से चार मिनट का समय ईजिली जा सकता है। लेकिन इन ये पूरे झंझट से बचने के लिए मैं आपको एक बहुत ही शॉर्ट तरीका बताता हूँ, जो हम ऑप्शन की मदद से इस क्वेश्चन को बहुत ही ईजी तरीके से सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, अब आपने देखा कि आपको यहाँ पे पूछा गया है पैसेंजर ट्रेन का टाइम, जो कि आपने ये चारों ऑप्शन रखे, और ये है आपका एक्सप्रेस ट्रेन जो कि पाँच घंटे कम लेती है पैसेंजर ट्रेन से। ठीक है, तो एक्सप्रेस ट्रेन के हमने यहाँ पे पाँच घंटे माइनस करके लिख दिए। अब हम ये देखते हैं कि वन वन सेवन सिक्स आपका इन इसमें से कौन से ऑप्शन से डिविजिबल होगा। तो ये आपका डेफिनेटली वो जो बड़ा सा कंसेप्ट था उससे तो कम समय लेगा। वन वन सिक्स डिवाइडेड बाय आपने करा एट्टीन, तो ये आया आपके पास आया पाँच नब्बे है, छः आया एक सौ आठ, एक सौ आठ गया तो ये आया आपके पास एक सौ आठ, नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स आपका अठारह से डिविजिबल होता है, नहीं होता, तो ये आपका सही आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि ये जो है आपकी वैल्यू ये अठारह से डिविजिबल नहीं होती। अब अब हम आते हैं सत्रह पर। सत्रह पे जैसे आपने देखा वन वन सेवन सिक्स को आपने डिवाइड करा सत्रह से, तो सत्रह इंटू पाँच होता है आपका पचासी और ये होता है आपका एक सौ दो, एक सौ दो और सत्रह एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस वन वन नाइन ज़ीरो, ये भी सत्रह से डिविजिबल नहीं है, तो ये भी आपका सही आंसर नहीं हो सकता। अब हम जाते हैं ट्वेंटी थ्री पे, one one seven six divided by twenty three, twenty three से आपने गए एक सौ पाँच पे, एक सौ पाँच पे गए तो one twenty six, one twenty six twenty three से डिविजिबल नहीं होता, तो ये भी नहीं हो सकता। अब हमारे पास सिर्फ एक ऑप्शन बचता है जो कि है ट्वेल्व, जो कि आपका सही आंसर हो सकता है। ये मैंने इसलिए लिया क्योंकि जब आप इनको डिवाइड करेंगे तो आपके पास एक होल वैल्यू आनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको दिया गया है, यहाँ पे डिफरेंस जो है स्पीड का वो सेवेंटी है। अब हम वन वन सेवन सिक्स को डिवाइड करते हैं ट्वेल्व से, ठीक है, तो बारह इंटू नौ होता है आपका एक सौ आठ, तो यह आपके पास नाइन, एक सौ आठ गया नाइन्टी सिक्स, तो यह आपके पास एट, तो ये आपकी स्पीड निकल के आई नाइन्टी एट। अब हम वन वन सेवन सिक्स को डिवाइड करते हैं सेवन से, ठीक है, one one seven six divided by seven, seven से डिवाइड करो तो यह आपके पास वन, ठीक है, तो यह आया फोर्टी सेवन, तो यह आया आपके पास four, one one seven six one seven से गया तो आया वन फोर फोर्टी सेवन, तो यह आया आपके पास सिक्स, यह आया आपके पास वन सिक्सटी एट, ठीक है, वन सिक्सटी एट ये आया आपके पास और नाइन्टी एट ये आया, तो इनकी जो स्पीड का डिफरेंस निकल के आया वो आया सेवेंटी। तो इस तरीके से हमारा जो क्वेश्चन था वो हमने इजीली सॉल्व कर लिया, क्योंकि यहाँ पे हमें स्पीड का डिफरेंस दिया गया था सेवेंटी किलोमीटर पर आवर। अब अगर आप ध्यान से देखते हैं, मैंने आपको बताया कि इस क्वेश्चन को अगर आप जो आपका कन्वेंशनल कंसेप्ट होता है उससे सॉल्व करेंगे तो कितना समय लग जाएगा, लेकिन हमने इस तरीके से सॉल्व करा तो आपका ये क्वेश्चन एक मिनट के अंदर सॉल्व हो गया। और हमने इसको क्रॉस चेक किया, हमारा वेरीफाई भी हो गया, यहाँ पे आया सेवेंटी, ठीक है। जबकि अगर हम चाहते तो सिर्फ ट्वेल्व देखते ही इसका आंसर लगा सकते थे, क्योंकि यहाँ पे जो ये था आपका वन वन सेवन सिक्स, ये सिर्फ एक नंबर से हो रहा था डिवाइड, जो कि था ट्वेल्व, बाकी ये तीनों नंबर में से किसी से भी डिवाइड नहीं हो रहा था। और डिवाइड होने पे आपकी पूरी वैल्यू क्यों आएगी, क्योंकि यहाँ पे आपको डिफरेंस दिया गया है सेवेंटी का, तो डेफिनेटली चांसेस रहेंगे कि जो आपका आंसर है वो सेवेंटी से वो डेफिनेटली होल नंबर रहेगा। अब हमने जो ट्वेल्व यहाँ पे था, ट्वेल्व रखा, उससे हमारे पास जो स्पीड निकल के आई वो आई आपके पास नाइन्टी एट, ठीक है। अब जो आपकी ये है पैसेंजर ट्रेन का टाइम, अब जो आपकी एक्सप्रेस ट्रेन का टाइम था वो था पाँच घंटे कम, जो कि हमने लिया सात। फिर हमने वन वन सिक्स को डिवाइड करा सेवन से, तो आपके पास आई स्पीड वन सिक्सटी एट, तो यहाँ पे स्पीड का जो डिफरेंस निकल के आया वो आया सेवेंटी, तो जो आपका सही आंसर हो गया वो हो गया ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। इस क्वेश्चन को समझाने के लिए मैंने चार से पाँच मिनट का समय लिया है, लेकिन मैंने आपको काफ़ी अच्छे से क्वेश्चन समझाया है। तो आप कोशिश करें कि अगर इस टाइप के बड़े क्वेश्चंस आते हैं तो उसमें आप कन्वेंशनल तरीके को छोड़ के आप ऑप्शन की मदद से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।
तो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो तेरह तारीख की SHIFT-1 और 2 है इसमें आपके मैथ्स के काफ़ी अच्छे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो तेरह तारीख की SHIFT-1 में मैंने आपके छः क्वेश्चन लिए हैं जो आप ऑप्शन की मदद से काफ़ी ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, a man purchased a car for twelve lakh और इंश्योर्ड करा उसने एट्टी परसेंट का, तो इंश्योरेंस कितने का हुआ, नाइन पॉइंट सिक्स लाख का। अब जैसे जैसे आप क्वेश्चन को पढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे उसको सॉल्व करते जाएं तो जो आपके टाइम की बचत होगी। अब ही sold a car for fifteen percent loss, ठीक है, बट अब उन्होंने क्या करा, कार तो बेच दी but had not yet delivered it, लेकिन उन्होंने डिलीवर नहीं करी। अब क्या हुआ, to the buyer when he met with an accident. अब कार की डिलीवरी होने वाली थी, उस मतलब कार वो किसी और को देने वाले थे, उसके पहले कार का एक्सीडेंट हो गया। After the accident the car was damage a lot and the insurance company paid ninety percent of the insured amount. अब क्या हुआ, इंश्योरेंस का अमाउंट था ये, और जो इंश्योरेंस कंपनी ने पे करा वो पे करा ninety percent of the insurance amount. अब नाइन पॉइंट सिक्स लाख का उन्होंने पे करा नाइन्टी परसेंट, तो ये आप कैसे निकालेंगे, नाइन्टी सिक्स इंटू नाइन्टी, आठ सौ दस और छः इंटू नौ आया चौवन, तो यह आपके पास एट सिक्सटी फोर। तो इंश्योरेंस कंपनी ने पे करा आपको एट पॉइंट सिक्स फोर लैक्स। अब उन्होंने क्या पूछा है आपसे, the net difference in the two transaction. अब यहाँ पे दो ट्रांजेक्शन कौन से हुए, पहला तो ये था इंश्योरेंस करा, इंश्योरेंस आया आपका एट्टी परसेंट का, और जो कंपनी ने पे करा वो था इंश्योर्ड अमाउंट का नाइन्टी परसेंट, जो कि आपके पास एट पॉइंट सिक्स फोर लैक्स। अब जो आपकी सेकंड इक्वेशन थी वो क्या थी कि अगर वो बारह लाख में पंद्रह परसेंट लॉस पे बेचते हैं तो एक मतलब आप सिंपली करने के लिए इसमें निकालेंगे एक सौ बीस का पंद्रह परसेंट, तो ये आपके पास ट्वेल्व और सिक्स, तो ये आपके पास एटीन, तो एक सौ बारह माइनस अठारह क्या आपके पास एक सौ दो, एक सौ दो में से आप माइनस करेंगे एट पॉइंट सिक्स फोर, मतलब eighty six point four, eighty six point four, तो ये आपके पास पीछे पॉइंट का सिक्स। अब जैसे ही आपने पॉइंट का सिक्स देखा तो आपको समझ में आया कि पॉइंट का सिक्स पीछे आपके सिर्फ एक ऑप्शन में है, जो कि है ऑप्शन नंबर वन, तो ये डेफिनेटली आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, फोर्थ का है आपका फर्स्ट, तो ऑप्शन नंबर वन हो गया आपका सही आंसर। अब इस क्वेश्चन को हमने पढ़ते पढ़ते सॉल्व करा तो ये क्वेश्चन आपका कितनी ईजिली सॉल्व हो गया। अब आप कोशिश करें कि इस टाइप के क्वेश्चंस को आप इस तरीके से सॉल्व करें, क्योंकि बड़ा क्वेश्चन है ये, तो इसको आप पढ़ते पढ़ते ही सॉल्व कर सकते हैं ईजिली। जो नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखते हैं, the average of thirty five consecutive natural numbers is n, ठीक है। अब dropping the first ten numbers and including the next ten number. अब इसमें आपने क्या करा, पहले के दस नंबर हटा दिए और आखिरी के दस नंबर ऐड कर दिए, तो जो एवरेज चेंज हो गया, एवरेज हो गया एम, तो आपको निकालना है कि M square minus N square आपको दिए गए छः सौ, तो आपको एवरेज निकालना है three M plus five N का। अब आप देखिए कि क्वेश्चन कितना, ये एक टिपिकल क्वेश्चन है, लेकिन इसको मैं आपको एक बहुत अच्छा तरीका बताऊंगा कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब सॉल्व करने से पहले आपको एक कंसेप्ट समझना बहुत ज़रूरी होगा। यहाँ पे मैं पाँच नंबर लेता हूँ, एक दो तीन चार पाँच। अब ठीक है, इन पाँच नंबर का आपने निकाला पहले एवरेज क्या होगा, एक दो तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह, पंद्रह डिवाइडेड बाय पाँच, एवरेज निकल के आया आपके पास तीन। अब ठीक है, इसमें आप क्या करते हैं, पहले के दो नंबर आपने हटा दिए और आखिरी के दो नंबर आपने ऐड कर दिए। अब तीन चार सात पाँच बारह अठारह और सात पच्चीस, पच्चीस डिवाइडेड बाय पाँच एवरेज आया आपके पास पाँच। अब इसमें जो मैं आपको चीज़ समझाना चाह रहा हूँ वो ये है कि अगर इस टाइप की कंडीशन होती है जिसमें आप पहले के दो नंबर हटा देते हैं और आखिरी के दो नंबर हटा देते हैं, तो जो आपका एवरेज होता है उसमें इंक्रीज़ होता है दो का। ठीक है, अब जो हमारे ऊपर वाला क्वेश्चन है उसमें क्या है कि आपने पहले के दस नंबर हटा दिए और आखिरी के दस नंबर ऐड कर दिए, तो जो आपके एवरेज में डिफरेंस आएगा वो कितने का आएगा, दस का, क्योंकि यहाँ पे हमने दो नंबर हटाए थे और दो नंबर ऐड करे थे तो डिफरेंस आया था दो का। सिमिलरली अगर आप तीन नंबर घटाएंगे और तीन नंबर ऐड करेंगे तो जो आपका एवरेज में डिफरेंस आएगा वो आएगा तीन का। और यहाँ पे हमें क्या दिया था, दस नंबर, तो दस नंबर हमने घटाए और दस नंबर कम, ओ सॉरी, दस नंबर हमने हटाए और दस नंबर ऐड कर दिए, तो जो आपके पास नेट डिफरेंस आएगा एवरेज में वो आएगा दस का। अब ठीक है, जो पहले आपका एवरेज था, dropping the first number is the average of, पहले आपका एवरेज था एन और नेक्स्ट आपका एवरेज हो गया एम, तो जो आपका एम होगा वो होगा पहले का एवरेज जो कि था आपके पास एन प्लस टेन। सिर्फ आपको एक ये इक्वेशन थी जो आपको समझने की ज़रूरत थी, एक बार आपने इतना सॉल्व कर लिया तो फिर इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं बचा है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व करके बताता हूँ। आपको क्या दिया गया है, आपको दिया गया है M square minus N square है आपका छः सौ। एम स्क्वायर क्या हुआ आपके पास, एन प्लस टेन, सॉरी ये प्लस होगा आपका, हाँ ये प्लस ही लिखा हुआ है, एन प्लस टेन का whole square minus N square is equal to आया आपके पास छः सौ। तो इसको अगर आपने सॉल्व करो तो ये आया A square plus B square plus two A B मतलब ट्वेंटी एन माइनस का N square is equal to छः सौ। तो एन स्क्वायर से एन स्क्वायर गया, प्लस का सौ इधर जाके हो जाएगा माइनस का, तो ये आया आपके पास पाँच सौ, पाँच सौ इज इक्वल टू बीस एन। तो जो आपके पास एन की वैल्यू निकल के आई वो आई पच्चीस, एन की वैल्यू आई आपके पास पच्चीस और एम की वैल्यू क्या थी एन प्लस टेन, तो एम की वैल्यू निकल के आई आपके पास पैंतीस। अब आपसे क्या पूछा गया है, थ्री एम, थ्री एम आपके पास क्या होगा, पैंतीस सत्तर एक सौ पाँच प्लस फाइव एन कितना होगा आपके पास एक सौ पच्चीस, तो ये हो जाएगा पास दो सौ तीस। आपसे क्या पूछा गया है एवरेज, तो दो सौ तीस डिवाइडेड बाय दो एवरेज आएगा आपके पास एक सौ पंद्रह। अब आपको समझ में आया होगा कि कैसे कि इतना टिपिकल क्वेश्चन था, लेकिन मैंने आपको कितने अच्छे तरीके से बताया कि कैसे आप इस क्वेश्चन को एक शॉर्ट तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। आपको समझ में आया होगा कि जैसे मैंने आपको एक सेकेंड, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि जैसे आपने एक, दो, तीन नंबर, आप तो मतलब पहले हमने पाँच नंबर लेके करा था, मैं आपको तीन नंबर लेके बता देता हूँ। तीन नंबर आपने लिए तो यहाँ पे एवरेज निकल के आपके पास दो। अब यहाँ पे हमने पहले का नंबर हटा दिया एक और आखिरी का नंबर ऐड कर दिया चार, तो दो तीन पाँच और चार नौ डिवाइडेड बाय तीन, एवरेज आया आपके पास तीन। तो आपको एक चीज़ यहाँ पे समझनी क्या ज़रूरी है कि अगर ऐसी कोई सीरीज़ होती है कंसेक्यूटिव नंबर्स की जिसमें अगर आप एक नंबर हटाते हैं और एक नंबर ऐड करते हैं तो जो आपका एवरेज होगा उसमें इंक्रीज़ एक का ही होगा। तो उससे हमें क्या समझ में आया कि जो भी आपकी कंसेक्यूटिव नंबर की सीरीज़ होती है उसमें अगर आप सेम टाइप के नंबर हटा रहे हैं और सेम नंबर ऐड कर रहे हैं तो जो आपका एवरेज होगा वो उतने से इंक्रीज़ होगा। सिर्फ जो ये कंडीशन थी वो आपको इस क्वेश्चन में समझना था। उसके बाद हमने देखा कि पहले आपका एवरेज था एन, ठीक है, तो फिर हमने एवरेज मान लिया एन और जो नेक्स्ट एवरेज था वो था आपका एम, तो वो आपका इंक्रीज़ हो जाएगा दस से, क्योंकि यहाँ पे हमने दस नंबर पहले कम करे और दस नंबर ऐड कर दिए। तो उस तरीके से नया एवरेज आया आपका एन प्लस टेन। और आपको कंडीशन दी गई थी M square minus N square equal to छः सौ। ये कंडीशन हमने यहाँ पे पुट करी, एन की वैल्यू आई हमारे पास पच्चीस, तो जो आपकी एम की वैल्यू थी वो थी एन प्लस टेन, तो आपकी एम की वैल्यू आ गई पैंतीस। तो उस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर लिया। ओके, तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका काफ़ी इजी क्वेश्चन मैं कहूँगा, जिसमें आपको निकालना है कि यहाँ पे छः से डिविजिबल होने वाला नंबर कौन सा रहेगा। अब छः की डिविजिबिलिटी क्या होती है, नंबर आपका दो से और तीन से, इन दोनों नंबर से डिविजिबल होना चाहिए। लेकिन जो आपका सेकंड नंबर है ये दो से डिविजिबल नहीं है, तो ये आपका सही आंसर नहीं हो सकता। अब सिंपली आप देखेंगे कि इन तीनों में से तीन से डिविजिबल आपका कौन सा नंबर है, क्योंकि यहाँ पे इवन नंबर है, ये इवन है, ये इवन है, मतलब ये तीनों नंबर आपके दो से डिविजिबल होंगे। अब आपको इसमें क्या करना है, तीन की डिविजिबिलिटी आप चेक करेंगे। तीन की डिविजिबिलिटी चेक करने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है कि आप जो भी आपके डिजिट्स हैं उनका आप कर लें सम। यहाँ पे आपने करा दो तीन पाँच चार नौ और आठ सत्रह, ये डिविजिबल नहीं है। तीन चार सात नौ सोलह और सात तेईस और चार सत्ताईस, ये डिविजिबल है, ये हो सकता है। एक और दो तीन और दस तेरह, तो ये भी नहीं है। तो सिर्फ आपका ऑप्शन नंबर थ्री है जो कि टू से भी डिविजिबल है और थ्री से भी डिविजिबल है, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन मैं कहूँगा, जिसमें अगर आप देखें तो two one four five divided by x is equal to three double zero three divided by forty two. अब इसमें आपको एक्स की वैल्यू तो निकालना ही है, उसके बाद आप क्या करेंगे, आपको यहाँ पे एक्स की वैल्यू पुट करके आप वाई की वैल्यू निकालेंगे। लेकिन मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगा कि अगर सिर्फ आप एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं ना, तो भी आप इस इक्वेशन में बिना पुट करे आप वाई तक पहुंच सकते हैं। वो मैं आपको बताता हूँ कैसे। अगर आपने देखा कि two one four five divided by x is equal to three double zero three divided by forty two, ठीक है। अब अगर आप देखें तो यहाँ पे आपने x की जगह आप यहाँ ले आएंगे तो ये होगा आपका three double zero three divided by two one four five is equal to forty two upon x. एक सेकेंड रुकिए। ओके, तो यहाँ पे क्या होगा, जो 42 होगा ये आ जाएगा आपके नीचे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखें थ्री थ्री और थ्री थ्री, मतलब ये नंबर डेफिनेटली आपका, अ, 11 से डिविजिबल होना चाहिए। अब हम इसको डिवाइड करते हैं 11 से, ठीक है। तो ये 11 से गया तो ये आया आपके पास वन, अ, वन ज़ीरो फोर, तो ये आपके पास 9 और 5 मतलब 5, ठीक है। और यहाँ पे आपने 11 से इसको डिवाइड करा तो ये आया टू, ट्वेंटी टू, तो eight zero eight, two eighty three, एक सेकेंड, हाँ 2 से गया तो आया एट्टी सेवेंटी थ्री, सॉरी ये होगा आपका 273 होगा। अब अगर आप इसमें देखते हैं ध्यान से तो 273 आपका I guess 3 से चला जाएगा, तो ये 3 से गया तो ये आपके पास 81, और ये one eighty five, one ninety five भी आपका 3 से चला जाएगा तो ये आया आपके पास 65, ठीक है। अब 65 आपने देखा यहाँ पे, और ये 42 है आपका 81, 42, ये भी 3 से चला जाएगा तो ये आया आपके पास 27 और ये आया आपके पास 14। I guess इसमें हमने कुछ कैलकुलेशन की मिस्टेक कर दी है, आप एक सेकंड का टाइम दीजिए मुझे। ओके ओके ओके, मिस्टेक समझ में आ गई है मुझे। अगर आप इसमें ध्यान से देखते हैं तो इक्वेशन क्या बन रही है आपकी, 2145 divided by x is equal to three double zero three divided by forty two. अब इसमें आपकी एक्स की वैल्यू क्या होगी, two one four five into forty two, ये यहाँ चला जाएगा, एक्स यहाँ पे आ गया आपका, और थ्री डबल ज़ीरो थ्री आ गया आपका नीचे। अब थ्री डबल ज़ीरो थ्री को पहले हम काटते हैं 3 से, तो ये आएगा वन डबल ज़ीरो वन और ये हो गया 42 हो गया आपका, अ, 14। अब वन डबल ज़ीरो वन ये आपका वन, ये आपका 11 से चला जाएगा और 2 और 4 6 5 और 6 आपका 11 से चला जाएगा। अब ये जैसे गए आपका 11 से, तो ये आपके पास 9 और 191 और 2145 11 से गया तो ये आपके पास वन, अ, वन नाइन्टी फाइव। अब ये 14 है आपका, ये 7 से जाएगा तो ये आएगा 2, 91 7 से जाएगा तो ये आएगा 13 और 13 आपका 195 से जाएगा तो ये आएगा 15 टाइम्स में। तो 15 इंटू टू, तो x की वैल्यू क्या निकल के पाई आपके पास 30। अब इसमें आपने x की वैल्यू निकाल ली। अब अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे पूरी x की वैल्यू सॉल्व करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अदरवाइज मैं आपको एक बहुत ही शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा कि कैसे आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे आपने यहाँ पे देखा ये है आपका 2500 और यहाँ पे है आपका 11,704।
मतलब ये कहीं ना कहीं आपका चार से पाँच टाइम्स के बीच का होगा। अब ठीक है, अब आपको एक चीज़ समझ में आई कि डेफिनेटली वो चार टाइम से तो ज़्यादा होगा और पाँच टाइम से कम होगा। अब अगर आप इसमें देखते हैं तो यहाँ पे x और y की वैल्यू भी आपकी, x की वैल्यू है आपके पास तीस, तो डेफिनेटली यहाँ पे जो वैल्यू होगी वो x का या तो चार टाइम से ज़्यादा होगी और पाँच टाइम से कम होगी। तो तीस इंटू चार करा आपने तो ये आया आपके पास एक सौ बीस, और आपने तीस इंटू पाँच करा तो ये आपके पास एक सौ पचास। तो जो आंसर होगा आपका वो एक सौ बीस से एक सौ पचास के बीच में होगा। अब अगर आप ध्यान से देखते हैं तो एक सौ छप्पन ज़्यादा हो गया, एक सौ चालीस हो सकता है, नाइन्टी सिक्स बहुत कम हो गया, दो सौ बारह बहुत ज़्यादा हो गया। तो सिर्फ आपका एक ऑप्शन आता है वन फोर्टी, जो कि आपका यहाँ पे y की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। अब आपको एक चीज़ इसमें क्लियरली समझ में आई होगी कि अगर आप इसमें वैल्यू पुट करते हैं तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी लंबा हो सकता है, लेकिन मैंने आपको काफ़ी अच्छा तरीका बताया कि कैसे आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे हमने x की वैल्यू पुट करी तो वो आई थर्टी, थर्टी करस्पॉन्डिंग करेगी y के, और जो टू फाइव ज़ीरो एट है करस्पॉन्ड करेगा वन वन सेवन ज़ीरो फोर के। अगर इसको रफली आप पच्चीस सौ भी मान लेते हैं और इसको ग्यारह हज़ार सात सौ भी मान लेते हैं तो भी आपको आएगा समझ में कि ये कहीं ना कहीं आपका दस हज़ार से बारह हज़ार पाँच सौ के बीच में रहेगा। तो इस कंडीशन में आपको समझ में आएगा कि वो आपका चार से फोर टाइम्स या फाइव फोर टाइम्स या फाइव टाइम्स के बीच की वैल्यू रहेगी। तो थर्टी का फोर टाइम्स फोर टाइम्स होता है आपका वन ट्वेंटी और थर्टी का फाइव टाइम्स होता है आपका वन फिफ्टी। तो जो आपका सही आंसर होगा वो एक सौ बीस से एक सौ पचास के बीच में रहेगा। ठीक है, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लास्ट क्वेश्चन है हमारा तेरह तारीख में SHIFT-1 का, जिसमें अगर आप देखें तो ए की वैल्यू है आपकी sine, sine to the power six theta. इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ एक सेकेंड। ठीक है, ए की वैल्यू है आपकी sine to the power six, sine और कॉस दिया गया है, साइन और कॉस दिया गया है और आपको ये दिया है कॉस ए की वैल्यू आपको निकालनी है। ठीक है, अब इस कंडीशन में जो सबसे अच्छी चीज़ होती है वो ये होती है कि इसमें आप थीटा की वैल्यू पुट कर लें, और अगर आपको साइन और कॉस दिया होता है जो, तो जो सबसे अच्छी इक्वेशन होती है वो ये होती है कि आप थीटा की वैल्यू 45 रख लें। अब साइन थीटा, साइन 45 की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू और कॉस 45 की वैल्यू भी होती है वन बाई रूट टू। तो अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जैसे ही हमने देखा कि ए की वैल्यू है आपकी two into sine to the power six theta, मतलब वन बाई टू की पावर सिक्स थी आपके पास वन बाई एट, और cos to the power six theta है आपके पास वन बाई एट। तो one by eight plus one by eight आए two by eight, two by eight मतलब वन बाई फोर। ये हुआ आपके पास two into one by four, ये हुआ आपके पास वन बाई टू। ठीक है, नेक्स्ट है आपका माइनस का three sine to the power four theta, मतलब one by four plus one by four आया आपके पास वन बाई टू, तो three into one by two आया आपके पास माइनस का वन, सॉरी माइनस का थ्री बाई टू। तो ये हुआ आपके पास माइनस का थ्री बाई टू, तो ये हुआ आपके पास वन बाई टू माइनस का थ्री बाई टू, तो माइनस का टू बाई टू या आपके पास माइनस का वन। ठीक है, अब आप यहाँ पे इस इक्वेशन को पुट करते हैं तो cos alpha is equal to three plus A और फाइव प्लस ए। अब यहाँ पे ए की वैल्यू आपके पास क्या निकल के आई, माइनस वन, तो थ्री माइनस वन टू और फाइव माइनस वन फोर का आपको निकालना है अंडर रूट। ये हो जाएगा आपका one by two under root, तो ये हो जाएगा वन बाई रूट टू। अब यहाँ पे अल्फ़ा की वैल्यू क्या निकल के आई आपके पास 45, क्योंकि कॉस अल्फ़ा की वैल्यू वन बाई रूट टू होती है 45 पर, तो आपको निकालना है थ्री अल्फ़ा। तो थ्री अल्फ़ा की वैल्यू क्या हो जाएगी 135 डिग्री, जो कि है आपका ऑप्शन नंबर डी। अब इस तरीके से आपने इस क्वेश्चन में थीटा की वैल्यू पुट करके सॉल्व कर लिया क्वेश्चन को। अब अगर आप देखें ये वाली जो शिफ्ट थी 13 तारीख में SHIFT-1, इसमें हमने 5 से 6 क्वेश्चन करे जिसमें हमें रफली 20 मिनट का समय लग गया, क्योंकि इससे जो पहला वाला क्वेश्चन था उसमें हमने थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी थी, तो उसको हम निकाल भी दे तो हमें 20 मिनट का समय लगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस मैंने आपको काफ़ी अच्छे से समझाए। तो आप कोशिश करें कि इस वीडियो को आप पूरा देखें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, कुछ और डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.